भारत ने गैर बासमती सफ़ेद चावल के निर्यात पर न्यूनतम मूल्य हटा दिया है, जिससे विदेशी बाजारों में इसके चावल की पेशकश अधिक प्रतिस्पर्धी हो गई है। यह निर्णय किसानों और निर्यातकों द्वारा विभिन्न चावल ग्रेड की बिक्री बढ़ाने के लिए न्यूनतम मूल्य हटाने का अनुरोध करने के बाद लिया गया है। अच्छी मानसून बारिश के कारण बम्पर फसल के पूर्वानुमानों के साथ साथ इस मूल्य को हटाने से भारत के चावल निर्यात को बढ़ावा मिलने की उम्मीद है। इसके अतिरिक्त, उबले चावल पर निर्यात कर हटाने से चावल के निर्यात को और बढ़ावा मिलेगा। इस कदम से अंतर्राष्ट्रीय कीमतों में नरमी आने की उम्मीद है, क्योंकि भारत के बड़े चावल शिपमेंट विदेशी बाजारों में प्रवेश करते हैं, जिससे पाकिस्तान, थाईलैंड और वियतनाम जैसे अन्य प्रमुख निर्यातकों को चुनौती मिलती है। भारत ने हाल ही में गैर बासमती सफ़ेद चावल के निर्यात के लिए न्यूनतम मूल्य को हटा दिया है, जिसका किसानों और निर्यातकों ने स्वागत किया है। न्यूनतम मूल्य, जिसे 490 डॉलर प्रति मीट्रिक टन निर्धारित किया गया था, ने भारतीय निर्यातकों की विदेशी बाजारों में चावल के सस्ते ग्रेड बेचने की क्षमता को सीमित कर दिया था। इसे हटाने के साथ भारत की चावल पेशकश, जिसमें 460 डॉलर प्रति टन पर 5 परसेंट टूटा हुआ चावल भी शामिल है, अब अधिक प्रतिस्पर्धी है, खासकर अफ्रीका जैसे मूल्य संवेदनशील बाजारों में। आपको बता दें कि यह निर्णय अनुकूल मानसून की बारिश से भरपूर चावल की फसल के लिए आशावादी पूर्वानुमानों के आधार पर लिया गया है। भारतीय निर्यातकों के लिए अब भाव पॉजिटिव रहने की उम्मीद है, क्योंकि इस नियम को हटाने से 25 परसेंट टूटे हुए चावल जैसे ग्रेड बेचने के अवसर खुलेंगे, जिन पर पहले प्रतिबंध था। इससे निर्यात की मात्रा में बढ़ोतरी हो सकती है, खासकर अफ्रीकी और दक्षिण पूर्व एशियाई देशों में जो कम लागत वाले चावल के विकल्प पसंद करते हैं। इसके अलावा, उबले हुए चावल पर निर्यात कर को खत्म करने से इस क्षेत्र को और बढ़ावा मिलेगा। हाल के महीनों में भारत के चावल के भंडार में उछाल आया है और सरकार के कदमों का उद्देश्य निर्यात के अवसरों को बढ़ाते हुए भंडार को कम करना। यह निर्णय पाकिस्तान, थाईलैंड और वियतनाम जैसे प्रतिस्पर्धियों के खिलाफ विदेशी चावल बाजार में प्रतिस्पर्धी मूल्य निर्धारण बनाए रखने के भारत के प्रयासों के अनुरूप है। गैर बासमती सफ़ेद चावल के निर्यात के लिए भारत द्वारा न्यूनतम मूल्य को हटाने से विदेशी बाजारों बाजार में इसका कंपटीशन बढ़ेगा और अंतर्राष्ट्रीय चावल की कीमतों को कम करने में योगदान मिलेगा। Bureau report, Market Times TV.